हेलो दोस्तों, आपका फिर स्वागत है मेरे चैनल Unlocking Gyan में। आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ Mi Powerbank का जो सबसे लेटेस्ट अभी hypersonic 20,000 mAh 50 watt का पावर बैंक लॉन्च हुआ है। इस वीडियो में मैं आपको इस प्रोडक्ट को अभी फिलहाल के लिए अनबॉक्स करके दिखाने वाला हूँ। आपको पूरा अंदर दिखाऊंगा क्या-क्या इसमें मिलता है, क्या-क्या इसके फीचर हैं, और मेरे आने वाले वीडियो में मैं फिर इसके पूरी की पूरी जो है इसकी टेस्टिंग भी करके आपको दिखाऊंगा। प्रॉपर लैपटॉप चार्ज करके, डिवाइसेस चार्ज करके, कंपेयर करके देखेंगे कितना एफिशिएंट ये डिवाइस है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो दोस्तों टाइम वेस्ट किए बगैर जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। तो आप मेरे हाथ में ऑलरेडी देख सकते हैं ये जो प्रोडक्ट है मेरे को डिलीवर हो गया है। इसे मैंने ऑर्डर किया था flipkart से और ये मेरे को छत्तीस सौ रुपये का पड़ा था। तो इसका जो प्राइस है वो असल में ज़्यादा है। मैं आपको जल्दी से क्विकली पहले इसके बैक साइड पे फीचर वगैरह बता देता हूँ। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो इसका जो नेम है वो Mi power bank hypersonic 20,000 mAh 50 watt है। ये वाला जो पावर बैंक है ये एकलौता मी का पावर बैंक है जो लैपटॉप को चार्ज कर सकता है। जी हाँ, जो हमारे लैपटॉप्स होते हैं उसको भी ये पावर बैंक चार्ज कर सकता है, मगर इसकी अगेन कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है। ये आप ऐसा मत समझना कि अगर आपने इस पावर बैंक को ले लिया तो आपका कोई भी लैपटॉप है वो चार्ज हो जाएगा, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ हायर एंड के जो लैपटॉप्स होते हैं उसी को चार्ज कर सकता है। उसमें भी सारे लैपटॉप चार्ज नहीं होते हैं, कुछ पर्टिकुलर कंडीशन है, कुछ लैपटॉप्स ही उसको सेटिस्फाई करते हैं, वो ही इससे चार्ज हो सकते हैं। तो ये सारे लैपटॉप को चार्ज करने के लिए नहीं बनाए। तो वो मैं सारी डिटेल्स आपको अपने आने वाले वीडियो में बिल्कुल क्लियर बताने वाला हूं। तो ये वाला जो प्रोडक्ट है असल में जो है मी ने जो है जुलाई के आखिरी हफ्ते में अनाउंस किया था। उसके बाद पूरा अगस्त निकल गया, सितंबर निकल गया और फाइनली अब अक्टूबर में दो महीने के वेट के बाद इसे फाइनली जो है लॉन्च किया है। तो ये वाला जो है मेरे को रीजन समझ नहीं आया कि इतना वेट क्यों करवाया कंपनी ने। वैसे भी मेरे ख्याल से इस प्रोडक्ट को जो लाने का जो सही पॉइंट था वो कोरोना के टाइम का अगर लास्ट ईयर आ गया होता तो, क्योंकि काफ़ी लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे थे तो काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम भी थी। जब घर में लाइट चली जाती है, ऑफिस में ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती है, काफ़ी अच्छा बैकअप सिस्टम लगा होता है पूरे ऑफिस के लिए, मगर घर में काफ़ी प्रॉब्लम रहती है इस तरह की। तो उस टाइम पे ये काफ़ी इफेक्टिव होता अगर पहले मिल जाता। अब तो मतलब कोरोना जो है वो ख़त्म होते ही आया है, तो फिर ऑब्वियसली इतना यूज़ मेरे को पता नहीं है कितना हो पाएगा, कितना कंपनी को इससे फ़ायदा हो पाएगा, मगर फिर भी ये कुछ हद तक अभी भी काफ़ी हद तक यूज़ होने वाला प्रोडक्ट ही है, यूज़ काम ही आ जाएगा। तो इसके लिए आपको इसके डिटेल्स मैं आप जल्दी से एक बार बता देता हूँ। तो अगर आप देखेंगे ये जो पावर बैंक है ये ब्लैक कलर में यहाँ पे मेंशन कर रखा है। ये सिर्फ एक ही कलर में बनाया गया है जो कि ब्लैक है, मगर इसका जो ब्लैक है वो यहाँ पे क्लियरली मेंशन नहीं कर रखा है, इसकी वेबसाइट में बता रखा है। ये एक प्रीमियम मैटी ब्लैक फिनिश का पावर बैंक है तो आपको एक ही ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा। इसकी जो सेल कैपेसिटी बताई है वो 74 वॉट आवर की है। तो आपको किसी भी चीज़ की जो पावर कैलकुलेट करते हैं वो मैं आपको एक बार फिर बता देता हूँ। मेरे पहले वाले ऑलरेडी दो वीडियो जो हैं वो इसी टॉपिक के ऊपर बन रखे हैं, जिसमें मैंने आपको क्लियरली ये बता रखा है आपका जो लैपटॉप है अगर आप उसे मोबाइल चार्जर से चार्ज करना चाहते हैं, जी हाँ, अगर आप अपने लैपटॉप को अपने मोबाइल चार्जर के थ्रू चार्ज करना चाहते हैं, उसके लिए मैं ऑलरेडी एक डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं जो मैं आपको ऊपर अभी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहें तो इस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही साथ मैंने एक वीडियो और पहले से बना रखा है जिसमें मैंने अपने इसी वाले लैपटॉप के एचपी को अपने एक छोटे से दस हज़ार एम ए एच के पावर बैंक से भी चार्ज करके दिखाया था, तो उसकी भी डिटेल टेस्टिंग का ऑलरेडी वीडियो मैं बना चुका हूं, वो भी आपको ऊपर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मैं आपसे आपको रिक्वेस्ट करूंगा, इसका जो मैं अभी तीसरा वीडियो बनाने वाला हूं आने वाला, जिसमें मैं इससे इसी लैपटॉप को फिर चार्ज करके दिखाऊंगा और देखेंगे कितना एफिशिएंट है। उसको देखने से पहले आप मेरे पुराने दो वीडियो प्लीज देख लीजिए, ताकि जब मैं इसकी थर्ड टेस्टिंग इसके साथ करूं तो आपको मेरा इस टेस्टिंग का जो पर्पस है वो पूरा ढंग से समझ में आ जाएगा। मैं कई कैलकुलेशन वगैरह और जो चीज़ें हैं वो आपको इसमें नहीं समझाऊंगा क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत डिटेल में ढंग से दूसरे वीडियो में समझा चुका हूं। तो प्लीज़ आप मेरे पुराने दो वीडियो पहले देख लीजिए, आपको बहुत अच्छे से फिर ये वीडियो भी आगे आने वाला समझ में आ जाएगा। तो मगर थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे जो है हिंट देके पहले ही समझा देता हूँ। जैसे कि किसी भी डिवाइस की अगर आपको पावर कैलकुलेट करनी है तो पावर होती है वोल्टेज मल्टीप्लाई बाय आई। तो कभी भी जो भी हमारी जो यहाँ पे रेटिंग होती है, तो अगर यहाँ पे वोल्टेज जैसे कि मेंशन किया गया है 3.7 वोल्ट और इसका जो करंट रेटिंग जो बता रखी है जो 20,000 मिली एम्पेयर आवर बता रखी है, अगर इन दोनों को 3.7 और 20,000 को मल्टीप्लाई कर देते हैं, जो जिसका जो मल्टीप्लाई करके नंबर आता है वो 74 होता है और जो नई यूनिट होती है वो वॉट आवर में कैलकुलेट की जाती है। इसको जो इनपुट पोर्ट जो है जिससे इसे चार्ज करते हैं वो यूएसबी टाइप सी है और जो आउटपुट है वो टोटल तीन पोर्ट दे रखे हैं जो कि मैंने ऑलरेडी देख लिया है। आप इसके यहाँ पे फ्रंट में यहाँ पे पिक्चर में नहीं देख पाएंगे, मगर इसमें तीन पोर्ट दिए हुए हैं। तो यूएसबी जो है वो इनपुट है, वो आउटपुट भी है। जो टाइप सी वाले जनरली टाइप सी का बेनिफिट यही मिल जाता है, मगर जो हमारे बाकी दो बचे हुए पोर्ट हैं वो यूएसबी ए टाइप के पोर्ट हैं जो कि सिर्फ आउटपुट के ही काम आते हैं। अब आप नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे तो इसकी जो इनपुट रेटिंग बता रखी है वो है 5 और 3 एम्पियर की, मतलब आप इसे आप इसे 15 वॉट के चार्जर से भी चार्ज कर सकते हैं। नाइन इंटू थ्री का मतलब हो जाता है यहाँ पे 27। तो अगर 27 वॉट का अगर आपके पास कोई भी फास्ट चार्जर वगैरह आपके वन प्लस का या फिर मी का या फिर किसी और कंपनी का भी अगर आपके पास है तो आप उससे भी इसे चार्ज कर सकते हैं। वैसे ही आप ट्वेल्व इंटू थ्री को करेंगे तो 36 वॉट का बन जाता है। वैसे ही यहाँ पे 45 वॉट्स का भी है और वैसे ही आप जितने भी नंबर्स हैं उनको मल्टीप्लाई करके आपको पता लगता रहेगा कि ये किस किस वॉटेज के साथ इनपुट वॉटेज के साथ चार्ज हो सकता है। तो ये जितनी भी इनपुट वॉटेज जो यहाँ पे चार्ज होने के लिए बता रखी है, इसके लिए आपको चार्ज करने के लिए आपको यूएसबी टाइप सी के साथ इसे चार्ज करना होता है। वैसे ही इसकी आउटपुट भी यहाँ पे रेटिंग बता रखी है, तो वो 50 वॉट मैक्स है। अगर आप देखें तो इन्होंने बता रखा है कि अगर, अगर आप डुअल पोर्ट मोड पे यूएसबी ए टाइप से आउटपुट लेंगे तो वो 15 वॉट की बन जाती है। तो, तो यहाँ पे फाइव इंटू थ्री कर देंगे तो वो 15 मिल जाता है। मगर अगर आप यूएसबी ए को सिंगल पोर्ट को अलग अलग करके लें तो सारे यहाँ पे वॉटेज के नंबर्स दे रखे हैं। वैसे ही टाइप सी का भी मेंशन कर रखा है कि टाइप सी से अगर आप आउटपुट लेते हैं तो आप 15 वॉट ले सकते हैं, 27 वॉट ले सकते हैं, यहाँ पे आप 50 वॉट भी ले सकते हैं। उसके बाद अगर आप यहाँ पे देखें 36 वॉट का ऑप्शन है, 45 वॉट का ऑप्शन है, 40 वॉट का ऑप्शन है और ट्रिपल पोर्ट के कॉम्बिनेशंस भी बता रखे हैं। तो सारे के सारे जो है मैं आपको अगले आने वाले वीडियो में टेस्ट करके बता दूंगा इन सब का मतलब होता क्या है। प्रोडक्ट को जो है वो मैन्युफैक्चर जो कर रखा है वो यहाँ पे चाइना का ये प्रोडक्ट है, इंडिया में सिर्फ इसे इंपोर्ट कर रखा है और यहाँ पे इसकी बाकी डिटेल्स वगैरह बता रखी है। यहाँ पे बता रखा है इस प्रोडक्ट को जो है वो जुलाई 2021 में जो है मैन्युफैक्चर भी किया गया है और उसके बाद इंपोर्ट करके यहाँ पे ले भी आए थे। तो 2 महीने तक जो है कंपनी ने इसे वेट कराया है हमें इसे देने में। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ट्रेडमार्क वगैरह के लाइसेंसिंग वगैरह के यहाँ पे बता रखे हैं। साइड में देखें तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ ब्रांडिंग कर रखी है बॉक्स में। फ्रंट में यहाँ पे बता रखा है कि ये जो डिवाइस है ये पहला ऐसा पावर बैंक है जो कि laptop Charging को 45 वॉट से सपोर्ट करता है। उसके बाद अगर इसे रिचार्ज करना है तो रिवर्स जो इसकी रिचार्जिंग होगी वो भी हमारी टाइप सी केबल के थ्रू होगी और वो भी 45 वॉट तक का अगर आपके पास कोई चार्जर है तो आप उसे इसे चार्ज कर सकते हैं। और इसके अंदर स्मार्ट पावर मैनेजमेंट है, इसका भी मैं आपको डिटेल मतलब ढंग से समझाऊंगा आने वाले वीडियो में ये क्या करता है। तो बॉक्स में सब कुछ यही बता रखा है। देखिए इसकी बिल्कुल जो सील वगैरह है बिल्कुल टाइट यहाँ पे पहले से ढंग से लगी है, कोई भी यहाँ पे टेम्पर्ड नहीं है। इसका मतलब है ये फर्स्ट टाइम ही मेरे को डिलीवर किया है, जैसा कि एक्सपेक्टेड था क्योंकि ये पहले टाइम ही है। आने वाले समय में हो सकता है अगर कोई लोग इसे जो है रिवर्स जो है रिटर्न वगैरह में रिक्वेस्ट में डालें तो हो सकता है किसी को इसका खुला हुआ एक बार चेक किया हुआ किसी से रिटर्न भी प्रोडक्ट मिल जाए। अब जल्दी से जो है इस प्रोडक्ट को फिर हम एक बार कट कर लेते हैं। तो बॉक्स के अंदर यहाँ पे कुछ नहीं है, सब कुछ हमने निकाल लिया है। एक इसकी यूजर मैनुअल वगैरह बता रखी है, उसमें जो है पूरा का पूरा यहाँ पे अगर आप पॉज करके कुछ पढ़ना चाहें आप पढ़ लेना। और यहाँ पे जो है चार्जिंग और डिस्चार्जिंग के जो भी इंडिकेटर एलईडी वगैरह के मीनिंग है उन सब का मतलब बता रखा है, पूरा ये बता रखा है यहाँ पे सिस्टम। यहाँ पे भी आप पॉज करके कुछ स्पेसिफिकली अभी के लिए पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। मैं आपको बाद में डिटेल्स जो है पूरी की पूरी इसकी टेस्टिंग के टाइम पे वैसे भी बताने वाला हूँ। तो इसको रख देते हैं साइड में। अंदर इसके जो है पावर बैंक निकाल के देख लेते हैं। तो इसको भी ओपन कर लेते हैं जल्दी से। तो इसका जो वेट है काफ़ी हैवी है और इसका जो मैटी फिनिश वाला ये वाला जो है काफ़ी प्रीमियम देखने में लगता है। यहाँ पे जो है मी की यहाँ पे ब्रांडिंग वाला लोगो लग रखा है, तो देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। इसका फिनिश बहुत अच्छा है। यहाँ पे जो है मेटालिक टाइप का यहाँ पे भी बटन दे रखा है ऑन ऑफ का, तो ये भी बहुत सुंदर है। फ्रंट साइड से आपको टॉप साइड से एक बार यहाँ पे ये दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं टाइप सी की यहाँ पे केबल वाला लग रखा है और दोनों साइड जो है यूएसबी ए टाइप का पोर्ट लगा है। तो ओवरऑल जो है यहाँ पे काफ़ी ये देखने में सुंदर लगता है। इस साइड भी आपको एक बार दिखा देता हूँ फोकस करके। तो अगर आप स्पेसिफिकली इस साइड भी कुछ पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। बेसिकली जो इन्फॉर्मेशन सेम जो बॉक्स में मैंने आपको दिखाई थी वही सब यहाँ पे भी लिख रखी है। अब नेक्स्ट आइटम जो बॉक्स में दे रखी है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं चार्जिंग केबल और रख रखी है, उसके सिवा कुछ भी नहीं है। तो चार्जिंग केबल जो दे रखी है इसके साथ वो है USB type C to USB type C. जो मेन एडवांटेज होता है टाइप सी केबल का वो मेजरली यही होता है कि ये एक बाई डायरेक्शनल केबल होती है। तो अगर आपको क्या करना है, आप कोई भी एंड किसी भी साइड पे लगा सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होती इसमें। तो अगर आपको चार्ज करना है अपने लैपटॉप को तो लैपटॉप में जो है टाइप सी थंडरबोल्ट का पोर्ट दे रखा होता है और पावर डिलीवरी 3.0 का ऑप्शन होता है। तो ये वाला जैसे अगर मैं अपने लैपटॉप के यहाँ पे इंसर्ट कर दूंगा, अगर आप यहाँ पे देख पाए तो ये चार्जिंग मोड में चला जाएगा। अभी मैं नहीं करूंगा क्योंकि मेरा लैपटॉप ऑलरेडी फुली चार्ज है, कोई सेंस नहीं है इस एक्सपेरिमेंट को भी करने का। और अगर जब आप इसे रिवर्स चार्ज करना है तो भी आप यहाँ पे केबल लगा के इसे रिवर्स चार्ज कर सकते हैं। मगर अगर आप अपने मान लीजिए मोबाइल चार्जर से चार्ज कर रहे हैं, कोई भी फास्ट चार्जर या कुछ, तो उस चीज़ में मेरे को ये थोड़ी सी कमी लगी। कंपनी को इसकी सेकंड केबल भी देनी चाहिए थी जो जनरली हमारे मोबाइल्स के साथ आती है, जिसमें एक साइड यूएसबी टाइप ए होता है और दूसरी साइड टाइप सी। कंपनी शायद कंसीडर कर रही है कि आपके पास ऑलरेडी आप इसे परचेज कर रहे हो तो आपके पास ये केबल होगी, तो वो इसे प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। मगर अगर दे देते तो कोई इतना, क्योंकि मान लीजिए अगर किसी के पास ख़राब हो या कोई पतली पुरानी ऑल्टरनेट वायर यूज़ कर रहा हो तो अच्छा नहीं है। हमेशा जो है कंपनी द्वारा रिकमेंडेड दी गई वायर्स को ही हमेशा यूज़ कीजिए और अगर आप रिप्लेस में भी कभी परचेज करें तो अच्छी स्टैंडर्ड की क्वालिटी की वायर ही यूज़ करें। तो ओवरऑल अगर मैं इसके वेट की बात करूं तो मेरे को उतना ज़्यादा तो फील नहीं हो रहा है। मेरे पास और भी कई बड़े वाले पावर बैंक हैं जो कि तीस हज़ार एम एच का भी है मी का, तो उसके कंपैरेटिव देखें तो ये उतना भारी नहीं है, देखने में ठीक है, मतलब चल जाएगा। अगर एयरपोर्ट वगैरह की बात करें, अगर आपको टेंशन है कि क्या इसे एयरपोर्ट वगैरह में कैरी करके इंटरनेशनल या डोमेस्टिक फ्लाइट में ले जा सकते हैं, तो मेरा आंसर है हाँ, ये अलाउड है, क्योंकि ये जो है हमारा हंड्रेड वाट आवर के अंदर है, तो इसकी रेटिंग के हिसाब से ये अलाउड है, आप बिल्कुल ले जा सकते हैं। जो कंपनी ने जो है कुछ और इन्फॉर्मेशन जो इसकी वेबसाइट पर डायरेक्टली प्रोवाइड की थी, जो मैंने ऑलरेडी पढ़ी हुई थी, जो बॉक्स में हो सकता है इसके इंस्ट्रक्शन मैनुअल में लिखी हो, मगर मैं आपको फिर भी डायरेक्टली बता देता हूँ। इसको चार्ज करने का जो टाइम है, अगर आप इसे 45 वॉट के किसी भी फास्ट चार्जर से चार्ज करें तो लगभग इसे कंपनी ने बोल रखा है तीन घंटे पचास मिनट का टाइम लगेगा फुल चार्ज करने में। मगर कंपनी ने, मी ने साफ साफ ये भी रेकमेंड कर रखा है आप इसे मी के 67 वॉट के सोनिक चार्जर से इसे चार्ज करें, तो उसकी रिकमेंडेशन भी ऑलरेडी दी है। तो आप समझ सकते हैं अगर मैंने इसे किसी और फास्ट चार्जर जो कि लोअर वोल्टेज का हो, 18 या कुछ, तो टाइम बहुत ही ज़्यादा लगने वाला है, तो लगभग 8 से 10 घंटे भी लग सकते हैं। तो आपको ओवरनाइट इसे जो है चार्ज होने के लिए छोड़ना पड़ेगा उस केस में। जो इसका जो लैपटॉप चार्ज करने की कैपेसिटी है, तो ये भी जो है कंपनी ने क्लियरली बोल रखा है, ये मैक्सिमम सिर्फ एक बार ही एक लैपटॉप को फुल चार्ज कर सकता है। वो भी मेरे को एक बार, जैसे कि मैंने आपको बताया, मैं आने वाले अभी नेक्स्ट एक दो दिन के वीडियो में इसे टेस्ट करके देखूंगा क्या इसे मेरे लैपटॉप को फुल चार्ज कर पाता है या नहीं। तो ये करेगा सिर्फ एक ही बार, ऐसा कंपनी का क्लेम है, आप इससे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखना। ये पावर बैंक जो है ये स्मार्टफोन और बाकी डिवाइसेस को भी ऑब्वियसली जो है चार्ज करने के काम में आने वाला है, मगर इसका जो मेन जो इसका पर्पस है इसे बिल्ड करने का वो लैपटॉप ही है। अगर आप स्मार्टफोन को करना है तो ऑलरेडी जो है बाकी ऑलरेडी मार्केट में काफ़ी सारे ब्रांड्स के ऑलरेडी पावर बैंक अवेलेबल है, आप उन्हें भी ले सकते हैं। मगर अगर आप इसे कंसीडर कर रहे हैं क्योंकि इसकी कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा है, ट्वेंटी थाउजेंड जो एम एच के बाकी चार्जर है वो लगभग जो है अठारह सौ रुपये के आसपास के आ जाते हैं, या ऑलमोस्ट उसके डबल कॉस्ट का आता है। तो अगर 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 आपका पर्पस सिर्फ और सिर्फ स्मार्टफोन या आपके जो टैबलेट्स या बाकी कोई ऐसे छोटे डिवाइसेस हैं उन्हीं को चार्ज करने का है, तो मैं आपको बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूंगा आप इतने पैसे इस डिवाइस के लिए खर्च करें। ये बेसिकली सिर्फ और सिर्फ मेन फोकस इसका ये है लैपटॉप चार्ज करने के लिए। तो इस तरीके का कुछ ये डिवाइस है। तो आपको जाने से पहले मैं फिर रिक्वेस्ट करूंगा, इसका मैं एक डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी बनाने वाला हूं जिसमें मैं फुल इस डिवाइस को टेस्ट करके बताऊंगा कितना एफिशिएंट ये इस लैपटॉप को चार्ज कर पाता है या नहीं, कितना टाइम ये फुल चार्ज करने में लेगा और कितना टाइम इस लैपटॉप को फिर चार्ज करने में लगाएगा। तो ये सब टेस्ट करेंगे इसी सेम टॉपिक पे। ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ वीडियो, मैंने आपको स्टार्टिंग में भी जो है लिंक में डिस्क्रिप्शन वो दिए थे, आप प्लीज़ उन दो मेरे वीडियो को जरूर देख लीजिएगा ताकि आपको कंपैरिजन में समझ में आ जाएगा कि ये पावर बैंक कितना एफिशिएंट है, और जो भी मैं कैलकुलेशन जो भी आपको तरीका बताऊंगा वो आपको उन्हीं वीडियो से बिल्कुल सिमिलर रहेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर फिलहाल के लिए कोई आपके क्वेश्चंस है तो आप इसको परचेज करने का प्लान कर रहे हैं, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।